दिल्ली में एक बार फिर यमुना नदी में हर जगह जहरीला झाग दिखने लगा है और इस पर राजनीति भी जबरदस्त हो रही है। दिल्ली बीजेपी अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने गुरुवार को यमुना नदी में डुबकी लगाई थी, जिसके बाद से उनकी तबीयत बिगड़ गई है। यमुना में डुबकी लगाने के बाद उनके शरीर में रैशेज हो गए थे और सांस लेने में परेशानी हो रही थी। उनका इलाज दिल्ली के आरएमएल अस्पताल में चल रहा है। वीरेंद्र सचदेवा ने गुरुवार को आईटीओ घाट पर यमुना में डुबकी लगाते हुए सर, आप सरकार के खिलाफ अनोखा प्रदर्शन किया था। उन्होंने अरविंद केजरीवाल और मुख्यमंत्री आतिशी को भी यमुना में डुबकी लगाने का न्योता दिया था। लेकिन सवाल सिर्फ राजनीति का नहीं है, लोगों की सेहत का है। छठ पर्व पर बड़ी संख्या में श्रद्धालु यमुना नदी में स्नान करते हैं। ऐसे में यमुना में जहरीले झाग से उनको गंभीर बीमारियां हो सकती हैं। अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि छठ पर यमुना में नहाना कितना खतरनाक हो सकता है। यमुना नदी के जहरीले झाग में अमोनिया और फॉस्फेट की ज्यादा मात्रा है। इससे कार्बन के कण निकलते हैं जो स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचाते हैं। सांस, त्वचा, गले में दर्द और आंखों में जलन जैसी गंभीर समस्या हो सकती है। अस्थमा, त्वचा में जलन, चकत्ते निकलना और खतरनाक एलर्जी हो सकती है। सफेद झाग में जहरीले केमिकल लिवर, किडनी को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। कितना सुरक्षित है, कितना सही है यमुना में इस वक्त स्नान करना, इसके लिए जानकारी के लिए सीधा हम चलते हैं। खास मेहमान हमारे साथ जुड़ रहे हैं, दीवान सिंह हैं, संयोजक हैं यमुना सत्याग्रह के। दीवान सिंह जी, सालों से सुन रही हूं मैं कि यमुना साफ होगी, सुप्रीम कोर्ट तक में ये बात उठी, लेकिन यमुना साफ अब तक नहीं हुई। एक बार फिर से छठ पर्व आया है, श्रद्धा का पर्व है और यमुना में लोग स्नान करते हैं। ऐसे में अभी जो हम देख रहे हैं वहाँ की हालत, कितना सुरक्षित है स्नान कर रहा है यहाँ पर, खासकर तब जबकि एलजी खुद बीमार हो गए यहाँ पर स्नान करने के बाद।
देखिए कादम्बरी जी, ये तो जग जाहिर है बात कि पानी बहुत गंदा है, झाग है उसके अंदर, फॉस्फेट अमोनिया बहुत ज्यादा मात्रा में, तो ये बॉडी को खराब करेगा, बीमारी कुछ भी हो सकती है, स्किन की तो होनी है, और क्योंकि स्किन के थ्रू सारे टॉक्सिन्स एब्जॉर्ब करती है बॉडी, तो बाकी ऑर्गन्स पे भी फर्क पड़ता है। आ, ये डॉक्टरी लोग, चिकित्सा के लोग इसको बेहतरीन बता सकते हैं इस विषय पर। बाकी मेन कारण क्या है इस यमुना का इतना गंदा होने का, मेरा उस पर ज्यादा चिंता है।
जी।
एक तो यमुना में इनको 10 क्यूमेक पानी कम से कम प्रोविजन है, वो छोड़ना चाहिए, लेकिन वो पानी नहीं छोड़ते हैं। ये सबकी जिम्मेवारी कि इतना पानी यमुना में बहे हमेशा, साफ पानी। दूसरा, नदी में गंदा पानी डालने का कोई प्रोविजन नहीं है। गंदा पानी ये नजफगढ़ नाला, इधर से शाहदरा डैम, नजफगढ़ नाला तो यूं कहिए कि साहिबी नदी है जिसको नाले में तब्दील कर दिया है। तो इसमें करीब दिल्ली के अंदर करीब 36 एसटीपी हैं, 36 में से 22 एसटीपी ऐसे हैं जो कि अपने स्टैंडर्ड पैरामीटर पर काम नहीं करते हैं।
हम्म।
तो अब आप सोचिए कि गंदा पानी उन एसटीपी में जाता है और गंदा ही निकलता है और आगे जाके नालों में गिरता है, नालों से यमुना में आता है।
हम्म हम्म।
और बहुत अनऑथराइज्ड कॉलोनीज है दिल्ली के अंदर भरी पड़ी हैं, जिनके अंदर सीवर नेटवर्क कई जगह नहीं है, है तो काम नहीं कर रहे हैं, और नई अनऑथराइज्ड कॉलोनी बनती जा रही हैं।
हम्म।
और करीब 2 लाख इंडस्ट्रीज ऐसी हैं अनऑथराइज्ड जो कि पता नहीं उनका कैसे चल रही हैं, कहाँ वे अपना एफ्लुएंट को छोड़ती हैं। तो ये बड़ी भयावह स्थिति है दिल्ली की। और इसके पीछे सबसे बड़ा दूसरा कारण ये कि एक कैच 22 सिचुएशन के आपने इतना कर दिया फिर इतनी जरूरत आ गई है। अब ये इंटरसेप्टर सीवरेज प्रोजेक्ट इन्होंने स्थापित की थी और 2012 में ये लगभग कमीशन होनी थी और होते होते लगभग अब काफी पूरी हो चुकी है।
जी।
अब जब ये डिजाइन की गई थी 2003-4 में, जब, जब दिल्ली की सीवेज जो जनरेशन है वो बहुत कम थी इसके मुकाबले जो आज है, बढ़ चुकी है, तो उसको कौन, जो बढ़ चुकी है उसको कौन ट्रीट करेगा?
हाँ।
अब आप थोड़ा सा भी सीवेज किसी साफ पानी में डालेंगे तो गंदा हो जाएगा साफ पानी भी। ये तो पूरा 17 नाले जा रहे हैं गंदे नदी के अंदर, और 80% सीवेज दिल्ली का ही है।
हाँ।
तो सारी जिम्मेवारी, 80% जिम्मेवारी दिल्ली की है। हरियाणा से भी आता है, ऊपर से सोनीपत पानीपत से, इधर बहादुरगढ़ से आता है जो मुंगेशपुर ड्रेन के माध्यम से आता है।
हाँ। हाँ।
तो जिम्मेवारी तो सारी स्टेट्स के जो लगती हैं जो गंदा पानी डाल रही हैं। लेकिन सबसे खतरनाक चीज है कि जब दिल्ली को पता है कि वो अपनी गंदगी को साफ नहीं कर पा रही है, तो दिल्ली फर्दर एक्सपेंड क्यों कर रही है? दिल्ली सरकार और डीडीए दिल्ली को एक्सपेंड करते जा रहे हैं, इसका अर्बन एक्सपेंशन करते जा रहे हैं। अर्बन एक्सपेंशन का मतलब हुआ कि आप और सीवेज जनरेट करेंगे। अगर आपसे प्रेजेंट सीवेज जितना है वो आप ट्रीट कर नहीं सकते हैं, और आप कह रहे हैं हम और एक्सपेंड करेंगे और और सीवेज जनरेट करेंगे, तो आप कैसे यमुना को ठीक करेंगे?
हम्म।
ये इसे कहते हैं कैच 22 सिचुएशन। इस सिचुएशन में अगर शहर को आपने लाके रख दिया है और आप रुक नहीं रहे, दिल्ली के अंदर 17 लाख फ्लैट बनाने की एक लैंड पुलिंग स्कीम आई है, जिसके तहत पूरी आउटर दिल्ली में जो बची हुई 80,000 एकड़्स की एग्रीकल्चर लैंड है, उसके अंदर 17 लाख फ्लैट बनने जा रहे हैं। उसका अप्रूवल दिया डीडीए ने और दिल्ली सरकार ने।
हाँ।
अब आप सोचिए, इन सरकारों को समझ में नहीं आता है कि हम कर क्या रहे हैं। हम दिल्ली, अरे अगर आपको 17 लाख फ्लैट हमने कम से कम तब बसाते हैं, पहले यमुना साफ हो जाती, यहाँ की हवा साफ हो जाती, फिर आप कर लेते। ऐसी जल्दी क्या है?
जैसा आप कह रहे हैं दीवान सिंह जी, जैसा आप कह रहे हैं, ये कुल मिलाकर कैच 22 सिचुएशन ही है, क्योंकि हर जगह से लोग आते हैं, मेट्रो शहर की तरफ आते हैं और उसके बाद वहाँ पर उनको कई बार नौकरियाँ मिल जाती हैं, फिर वो धीरे-धीरे करके वहाँ बस जाते हैं। कई लोगों की ये होता है और कई मेट्रोज़ की भी यही कहानी। लेकिन हर मेट्रो में अगर इस तरह से कोई नदी है तो कोई ना कोई इंतज़ाम, कोई ना कोई एक सिस्टम किया गया है जहाँ से स्थिति थोड़ी बेहतर हुई है। दिल्ली में ऐसी क्या समस्या है कि ये आ, कोई भी कोशिश जो है वो कामयाब नहीं होती, छोटी से छोटी कोशिश भी कामयाब नहीं होती, ये ऐसा क्या है?
आ, मैंने आपको बताया कि शहर का विस्तार इतना ज्यादा हो चुका है कि एक होता है ऑप्टिमम साइज, हर चीज का, हर सिस्टम का एक ऑप्टिमम साइज होता है कि इस साइज से ज्यादा हम करेंगे हम हैंडल नहीं कर पाएंगे। उस ऑप्टिमम साइज पर ये रुके नहीं है।
हाँ।
फिर जो yamuna river एग्रीमेंट है उसको ये फॉलो नहीं कर रहे हैं, उसके तहत जितना साफ पानी इन्हें नदी में छोड़ना है उसको ये छोड़ नहीं रहे हैं।
हम्म।
हरियाणा दिल्ली दोनों की मिलकर जिम्मेवारी बनती है।
हम्म। हाँ।
तो ये सारी चीजें मिलकर साफ पानी नहीं आना, और जो आता है वो गंदा पानी आता है।
हाँ।
तो इस सब शहर के सामने है और हम हम सब की आंखों के सामने है। तो इसमें कुछ
देखिए, जो शहर के विस्तार की बात है वो शायद बहुत बड़ी समस्या है, वो शायद दिल्ली सरकार से या किसी एक से नहीं सुलझ सकती, लेकिन जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिसके कारण हम आप देख रहे हैं, अभी हमने जो नाम बताए उतने केमिकल्स यहाँ पर हैं, आप उसमें नहा लें, उसमें आपको स्किन रैशेज हो जाएंगे, आपके फेफड़ों पर असर पड़ जाएगा, लिवर पर असर पड़ जाएगा। ये जो केमिकल्स हैं उनको, जो आपने बताया कि सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स हैं, जो एस टी पीज़ हैं, वहाँ आखिर क्या ऐसा इंतज़ाम किया जाए कि वहाँ पर ही ऐसे ट्रीट हो कि ये केमिकल्स जो हैं वो नदी में ना पहुँचे?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, सीटीपी ज्यादातर केमिकल इंडस्ट्री से आते हैं, वैसे हमारे डोमेस्टिक ये यूज करते हैं हम घरों के अंदर सर्फ और साबुन इन सबसे भी आते हैं, लेकिन सीटीपी जो सॉरी इंडस्ट्री के जितने होते हैं वे बहुत ज्यादा खतरनाक होते हैं। और जितने भी सरकारी सीटीपी हैं एक भी काम नहीं कर रहा है।
हाँ।
हो सकता है एक दो काम कर रहा हो, लेकिन अधिकतर काम नहीं कर रहे हैं। काम वही कर रहे हैं जो प्राइवेट वेलफेयर एसोसिएशन है जो इंडस्ट्री एरिया की, वो अगर काम कर रही है वो है वहां, और उस, वो सीटीपी उसके अंडर तो वहां काम करता है।
हाँ। हम्म।
तो इससे आप हिसाब लगाइए, सरकार को मतलब ही नहीं है कि क्या हो रहा है क्या नहीं।
हम्म।
ये सिर्फ आप मीडिया वाले हैं, आप इस मुद्दे को उठा लेते हैं, सरकार के कान पर जू नहीं रेंगती है।
तो जो जो ट्रीटमेंट प्लांट्स हैं वो कैसे कैसे काम करेंगे?
चाहे वो आम आदमी,
क्या और लगाने चाहिए? जो पुराने हैं उनको ठीक कराने की जिम्मेदारी किसकी है?
देखिए, वो जो प्राइवेट है वे तो काम कर रहे हैं, इसका मतलब काम कर सकते हैं, सरकारी क्यों नहीं काम कर रही?
हाँ। हाँ।
इसका मतलब अकाउंटेबिलिटी नहीं है। अब इनको कोई ना तो कोर्ट इनको कोई सजा देता है, एनजीटी में बहुत केस चले, एनजीटी के पास पावर नहीं, हाईकोर्ट में जाता है, हाईकोर्ट कभी भी इन, इन ऑफिसर्स को सजा नहीं देता है।
हम्म। हाँ।
तो मैं ये कहूंगा कि इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है जुडिशरी।
हाँ।
जुडिशरी टाइट नहीं हो रही है इस प्रदूषण के संदर्भ में। नहीं तो जुडिशरी अगर एक ऑफिसर को भी टर्मिनेट कर दे कि सीनियर ऑफिसर को जिसकी जिम्मेवारी है, तो मजाल है कि बाकी ऑफिसर इसको नजरअंदाज करते हुए अपने आप रोकेंगे, अरे हमसे ट्रीट नहीं हो रहा तो रोको अभी शहर का एक्सपेंशन, लेकिन उन्हें तो मतलब ही नहीं है।
हम्म। नहीं, शहर का एक्सपेंशन तो खैर मुझे नहीं लगता कि कोई भी रोक सकता है, क्योंकि वो बहुत अलग चीज़ है।
जी मैं, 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 मैं कहना, आप सत्रह लाख फ्लैट बनाने जा रहे हैं, उसकी किसने डिमांड की है?
जी। हाँ।
किसी ने नहीं की है।
हाँ।
और ये रियल एस्टेट से ही माइग्रेशन बढ़ती है। आप अगर फ्लैट नहीं बनाएंगे, कहीं फॉर्मल हाउसिंग नहीं करेंगे, माइग्रेशन नहीं होती। जैसे मैं द्वारका में रहता हूँ, यहाँ करीब साढ़े तीन लाख लोगों के लिए फ्लैट बने थे, बनते बनते दस लाख लोग इसके आसपास बस गए हैं अनऑथराइज्ड कॉलोनीज में।
हाँ। हाँ।
Formal housing is the biggest reason for migration. It's not a, it's not कि आप एक किसी डिमांड को केटर कर रहे हो, आप डिमांड आप डिमांड क्रिएट कर रहे हो।
ये बहुत मुश्किल नहीं है समझना, पर एक बार थोड़ा सा इसके
हम्म। अभी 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 क्या किया जाए दीवान सिंह जी, क्योंकि एक पर्व आ रहा है, मैं समझती हूँ कि शॉर्ट टर्म चार दिन पाँच दिन दस दिन में नहीं हो सकता है, लेकिन एक पर्व है, बहुत श्रद्धा से ये पर्व मनाया जाता है और लोग जो हैं वो चाहेंगे कि यमुना में स्नान करें, लेकिन ऐसे में क्या किया जाए? कोई सॉल्यूशन, कोई एक सुझाव जो कि अभी थोड़ा सा लोगों को मदद कर सकते, आम लोगों को जो मदद कर सके।
देखिए, मुझे तो एक ही इलाज दिखता है कि जैसे Virendra Sachdeva ने डुबकी लगाई है, इस तरह सारी पार्टियों के नेताओं को यहाँ डुबकी लगवाई जाए, फिर वे चिंता करेंगे क्या करना है। अदरवाइज हम यहाँ कितनी बातें करते रहे हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। ये अकाउंटेबिलिटी की मैटर है। और डुबकी नहीं लगाना, एक स्टेज पर पानी पिए भी इसका।
हाँ। हाँ।
जिस दिन ये पानी पी लेंगे उस दिन समझ में आएगा कि कितना गंदा पानी आपने, क्योंकि मलमूत्र सारा हम दिल्ली वालों का ही है।
जी। जी। जी।
तो हम दिल्ली हम दिल्ली वालों को फिर अकाउंटेबल इनसे लेनी पड़ेगी अकाउंटेबिलिटी।
जी दीवान सिंह जी, बहुत शुक्रिया इस चर्चा के लिए। और स्थिति कितनी गंभीर है ये बिल्कुल साफ तौर पर नज़र आ रहा है और ये सिर्फ आज कल की बात नहीं है, कई वर्षों से ऐसे ही चल रहा है और अभी जो हालात दिख रहे हैं उसमें जब तक जिम्मेदारी तय ना हो तब तक ऐसे ही केमिकल्स और अलग-अलग किस्म के जो पॉल्यूटेंट्स हैं वो इस नदी में दिखते रहेंगे और हालात ख़राब होती रहेगी।